नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ Ramco Cement के बारे में। तो देखिए, Ramco Cement के बारे में बात करूंगा आज, क्योंकि Ramco Cement का जो रिजल्ट आया था तभी मैं आपको बताया था कि कंपनी का रिजल्ट प्रॉफिट हुआ, मगर बहुत बहुत कम प्रॉफिट हुआ, जो पिछले क्वार्टर और पिछले सालों का रिकॉर्ड ब्रेक नहीं कर, कर पाया। और देखा जाए 50% से भी ज़्यादा यहाँ पे प्रॉफिट को आ, कम देखने को मिला, मतलब प्रॉफिट डाउन देखने को मिला था। तो उसके ऊपर मैं अलग से आपको वीडियो बना कर दिया था। तो पिछले दिनों में जब मार्केट क्लोजिंग हुआ, इस कंपनी ने 52 वीक का लो अचीव करके क्लोजिंग हुआ, मतलब बहुत लो लेवल में आ चुका है। और 52 वीक मतलब एक साल के अंदर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो देखा जाए 52 वीक का लो अचीव किया है। तो कंपनी और कितना गिर सकते हैं और आप इस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं तो आपके लिए क्या राय होने वाला है, ये सारे इन्फॉर्मेशन एक साथ इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिए और अभी तक अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको डेली बेसिस इंटरडे लेवल में आप काम करना चाहते हैं तो नीचे सारे के सारे लिंक आपको मिल जाएगा, एक बार लिंक जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। सबसे पहली बात, कंपनी के जो परफॉर्मेंस है उसको पहले मैं आपको दिखा दूं। देखिए, यहाँ पे कंपनी सीमेंट सेक्टर से बिलोंग करते हैं। Ramco Cement देखा जाए एक साउथ इंडियन कंपनी है और साउथ इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट सीमेंट कंपनी है। देखिए, कंपनी उतना बड़ा भी नहीं है, एक स्मॉल कैप कंपनी है कि क्योंकि कंपनी अभी तक 20,000 करोड़ तक भी पहुंच नहीं पाया, 20,000 करोड़ के नज़दीक है। तो एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है और इस कंपनी के ऊपर आपको क्या करना चाहिए उसी के बारे में बात करूंगा। तो आज के दिन देखिए यहाँ पे eight hundred twenty three, eight hundred twenty three point nine five इसका लो किया है, मतलब आ, जो इसका जो लो लेवल है वो लो टच किया है और 52 का लो भी अचीव किया। और तो पिछले दिनों में जो क्लोजिंग हुआ वो 2.40% तक गिरावट हुआ, करीबन 20 पॉइंट्स का गिरावट देखने को मिला। तो अभी फिलहाल इस कंपनी के ऊपर आपको क्या करना चाहिए वो आपको बताऊंगा। उससे पहले कंपनी के सारे इन्फॉर्मेशन आपको देखना होगा, साथ ही साथ मैं टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। तो कंपनी के इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करूं, आप देख सकते हैं कंपनी ऑलमोस्ट लो के नज़दीक है, two hundred twenty, eight hundred twenty three, twenty seven जनवरी में किया था, तो ऑलमोस्ट लो के नज़दीक है। और साथ ही साथ कंपनी का हाई जो था वो 1132, वो भी 27 जुलाई 2021 में किया था। तो कंपनी ने पिछले दिनों में जब मार्केट क्लोजिंग हुआ तो कितना डिलीवरी उठाया गया वो भी देख लीजिए, 41.45% का डिलीवरी उठाया गया था। कोई खराब डिलीवरी नहीं है, अच्छा खासा डिलीवरी जरूर कहूँगा।
और कंपनी की जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से कंपनी का इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करूँ तो जब रिजल्ट आया था तब मैं इसके ऊपर आपको डिटेल्स में वीडियो बना कर दिया था। कंपनी का रिजल्ट जो है वो मुझे उतना खास नहीं लगा। रिजल्ट प्रॉफिट में है मगर बहुत कम प्रॉफिट है, आप खुद ही यहाँ पे देख सकते हैं। करीबन पिछले क्वार्टर में तो फाइव थाउजेंड सेवनटीन करोड़ का सॉरी फाइव हंड्रेड सेवनटीन करोड़ का टोटल प्रॉफिट हुआ था और इस बार तो मात्र देखा जाए तो 82 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। तो यही चीज़ आपको देखना चाहिए कंपनी का रिजल्ट। मैं आपको ज़्यादातर कंपनी का रिजल्ट मैं आपको साथ डिस्कस क्यों किया, इसका कारण जो है वो एक्चुअली देखा जाए कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है उसका अंदाज़ा एक आपको लग जाएगा। तो यहाँ पे जो रिजल्ट हुआ वो कोई ख़राब नहीं है, रिजल्ट पॉजिटिव में है, मगर पिछले क्वार्टर की तुलना से बहुत कम रिजल्ट किया था, तो उसके लिए ही स्टॉक में बहुत भारी भरकम गिरावट कंटिन्यू हुआ। क्योंकि एक मंथ की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो इसका रिजल्ट कब आया था वो देख लीजिए। इसका रिजल्ट आया था ट्वेंटी फोर्थ जनवरी। तो ट्वेंटी फोर्थ जनवरी से मैं इसको देखूँ तो देखिए रिजल्ट जो पब्लिश हुआ उसके दूसरे दिन कितना भारी भरकम गिरावट और टोटली गिरते गिरते कर, करीबन एक मंथ में तेरह परसेंट तक गिरावट हो चुके हैं। सिक्स मंथ की चार्ट पैटर्न कर, ओपन कर दूँ तो सेम टू सेम बारह परसेंट, एक साल में तेरह परसेंट, मतलब एक साल सिक्स मंथ और एक मंथ एक ही लेवल में चल रहा है कंपनी अभी तक। पाँच साल के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो पाँच साल में पॉजिटिविटी ट्वेंटी सेवन परसेंट तक रिटर्न आपको दे चुके हैं। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो आपको शानदार एक रैली देखने को मिलेगा। तो मैं यही कहूँगा कंपनी कोई ख़राब कंपनी नहीं है, अच्छा खासा कंपनी है, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो आपको खुद ही पता चलेगा। आप यहाँ पे कंपनी का सेल्स देख लीजिए, क्वार्टर बेसिस सेल्स देख लीजिए। कंपनी देखिए हर क्वार्टर में सेम टू सेम सेल्स किया है, कुछ ज़्यादा पॉजिटिविटी नहीं है। तो इस इस टाइप कंपनी के ऊपर इसी तरीके से परफॉर्मेंस होते रहते हैं, क्योंकि कंपनी मिड कैप टाइप है, उसको हमेशा एक पैरेलल बेसिस, एक साइड बेसिस इनकम सेल्स करते हैं और साइड बेसिस इनकम करते हैं, तो उतना ग्रोथ भी इस कंपनी में ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। तो एक्स एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो एक्सपेंस भी देखिए कोई अच्छा खासा कंपनी ने एक्सपेंस किया, जिस तरीके से इनकम किया उस मतलब जिस तरीके से सेल्स किया उसके हिसाब से एक्सपेंस भी ज़्यादा हो चुके हैं। तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब सारे के सारे एक्सपेंस अभी तक एडजस्टमेंट नहीं हुआ, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए सारे के सारे पॉजिटिव में है। तो कंपनी को इंटरेस्ट भी पे करना पड़ा क्योंकि कंपनी के पास कर्जा भी है, तो इसलिए कंपनी को इंटरेस्ट भी पे करना पड़ रहा है। तो लास्ट जो देखना होगा आपको प्रॉफिट, तो कंपनी ने प्रॉफिट किस तरीके से किया। सबसे पहली बात, कोरोना के फर्स्ट लॉकडाउन के बाद जो क्वार्टर आया था उसमें किस तरीके से प्रॉफिट हुआ, सबसे पहले वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं 110 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। तो इतना खराब सिचुएशन में भी कंपनी 110 करोड़ का प्रॉफिट किया था। तो इतना अच्छा सिचुएशन में कंपनी क्यों मात्र 83 करोड़ का प्रॉफिट किया इस क्वार्टर में? इसका कारण ऑब्वियसली मैं आपके सामने डिस्कस किया हूँ पिछले वीडियो में, तो यहाँ पे मैं डिस्कस नहीं करने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का जो एक्चुअली प्रॉफिट जो ग्रोथ है वो एक साइड बेसिस प्रॉफिट ग्रोथ है। मैं मतलब एक मैं साइड बेसिस प्रॉफिट ग्रोथ बोलूँगा क्योंकि अपटर्न नहीं है उतना, उतना डाउन टर्न भी नहीं है। हाँ, पिछले क्वार्टर में शानदार प्रॉफिट किया था, 500 करोड़ का प्रॉफिट किया था, मगर इस क्वार्टर का जो फिगर है वो करीबन 5 टाइम्स कम है, 5 टाइम्स से भी ज़्यादा यहाँ पे कम देखने को मिला। तो क्या कंपनी खराब हो गया? ऑब्वियसली नहीं, क्योंकि कंपनी का ज़्यादातर परफॉर्मेंस आपको अच्छा लगेगा। तो मिड एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, इस बात को आपको हमेशा ध्यान रखना होगा। स्मॉल कैप टाइप कंपनी में आपको बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी एंड बहुत ज़्यादा मतलब इस तरीके से पैनिक सिचुएशन देखने को मिलेगा। तो अगर इस तरीके से पैनिक सिचुएशन आप झेल सकते हैं तो आप इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो कंपनी के देखिए पीई रेशियो ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट है और इसका इंडस्ट्रीज पीई रेशियो 14% है, मतलब इंडस्ट्रीज पीई रेशियो के से भी ज़्यादा इसका पीई रेशियो देखने को मिला। कंपनी का जो कर्जा है वो 3500 करोड़ का कर्जा है और कंपनी का जो एनुअली इनकम है, नेट प्रॉफिट जो एनुअली है वो 761 करोड़ है। कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी 0.56 है और कंपनी का फ्री कैश फ्लो जो है वो 120 करोड़ है। कंपनी का ईपीएस के बारे में बात करूँ तो 41.7 रुपीज़ कंपनी का ईपीएस है एंड प्रोमोटर के पास जो होल्डिंग है वो 45% प्रमोटर के पास होल्डिंग है। तो देखिए प्रोमोटर अच्छा खासा होल्डिंग होने के बाद भी प्रोमोटर देखिए खुद का शेयर को 13% प्लेजिंग करके रखा। देखिए मैं एक चीज़ जरूर कहूँगा, कंपनी का कर्जा अच्छा ज़्यादा है, ठीक है, मगर कंपनी कर्जा चुकाने के लिए प्रॉफिट भी अच्छा खासा कर रहा है, तो इसलिए कुछ समस्या ही नहीं है यहाँ पे। तो इस तरीके से कर्जा तो न, बहुत सारे कंपनी लेके रखा है और तो कंपनी अगर प्रॉफिट कर रहा है तो कर्जा लेना कोई आ, बुरी बात नहीं है, तो वो कर्जा वो चुकता कर देंगे। मगर कंपनी का यहाँ पे आपको किस तरीके से रिटर्न मिला वो भी तो आपको देखना चाहिए। हाँ, एक साल में आपको 11% तक नेगेटिव रिटर्न, तो एक साल में कुछ रिटर्न आपको नहीं मिला क्योंकि मैं चार्ट पैटर्न में ही आपको बता चुका हूँ। तीन साल में आपको रिटर्न दिया 12%, पाँच साल में 5% और 10 साल में 19% का रिटर्न आपको दे चुके हैं। इसका मतलब है कंपनी आपको जो रिटर्न दिया वो कोई ख़राब रिटर्न नहीं है, अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे दिया है। तो स्टॉक में कुछ प्रेशर है तो इसलिए थोड़ा सा रिकवरी कर चुके हैं। देखिए मैं यही कहूँगा, बहुत सारे दोस्त कहेंगे सर बहुत सारे कंपनी में, में तो मुझे साल भर 30% तक रिटर्न मिला है, एक साल में 100% तक रिटर्न मिला है और आप इस कंपनी को क्यों अच्छा कह रहे हैं? देखिए मैं कंपनी को अच्छा इसीलिए कह रहा हूँ कि कंपनी सबसे पहले सीमेंट कंपनी है। दूसरी बात, सीमेंट इंडस्ट्रीज में जितने सारे साउथ साउथ इंडिया में जितने सारे कंपनीज है उनमें से नंबर टू पोजीशन में इसका रैंकिंग है। तीसरी बात, कंपनी अभी ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ तक पहुंचने वाले हैं। चौथी बात, कंपनी हर क्वार्टर में और हर साल में प्रॉफिट करते आए हैं। इतने सारे पॉजिटिविटी होने के कारण आपको कंपनी के ऊपर थोड़ा तो थोड़ा सा तो भरोसा करना ही चाहिए, क्योंकि देखिए आप स्टॉक मार्केट में रिस्क नहीं लेंगे तो आपको फ़ायदा कहाँ से मिलेगा। और एक पॉजिटिव बात भी यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ। देखिए कंपनी हर क्वार्टर सालों में खुद का जो रिजर्व है वो बढ़ाते जा रहा है, मतलब रिजर्व बढ़ रहे हैं, मतलब कंपनी का खुद का एक आ, क्या बोलूँ, खुद का एक कैपिटल भी बढ़ रहा है। तो अगर उसके पास मान के चलिए आपका रिजर्व बढ़ रहा है तो कभी भी कोई भी प्रॉब्लम्स आए तो आप रिजर्व, जितने सारे रिजर्व है, जितने सारे एसेट है उसको बेचकर आप पैसा चुकता कर पाएंगे। तो इसीलिए रिजर्व क्यों बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है वो भी आपको देखना चाहिए। और साथ ही साथ आपको इस कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो भी आपको देखना चाहिए। प्रोमोटर के पास 42% होल्डिंग है और एफ के पास 8% होल्डिंग है, पब्लिक के पास देखिए 13% होल्डिंग है, गवर्नमेंट के पास 3% होल्डिंग है और डीआईएस ने तो सबसे ज़्यादा माल उठा के रखा। जितने सारे इंस्टीट्यूशन है उनमें से देखा जाए डीआईएस ने सबसे ज़्यादा माल उठा के रखा, 32% होल्डिंग डीआईएस ने उठा के रखा। और डीआईएस कौन है वो भी आपको देखना चाहिए। यहाँ पे आप खुद ही देख लीजिए, कोटक इक्विटी जो म्यूचुअल फंड है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं। और भी देखिए लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन एलआईसी तो हर किसी में इन्वेस्ट करके रखा। देखिए 5.35 होल्ड करके रखा था, अभी वो स्टेक इस दिसंबर क्वार्टर में और भी बढ़ा दिया गया। मतलब शेयर में इन्वेस्ट तो ज़बरदस्त हो रहा है। एसबीआई सिक्योरिटीज भी यहाँ पे देखिए, फ्रैंकलिन भी यहाँ पे इन्वेस्ट करके रखा, एचडीएफसी लाइफ भी इन्वेस्ट करके रखा। तो ज़्यादातर दिग्गज मतलब आदित्य बिरला ये भी इन्वेस्ट करके रखा, एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस, कोटक, सारे के सारे इंस्टीट्यूशन, दिग्गज इंस्टीट्यूशन इसमें इन्वेस्ट करके रखा। तो मेरे हिसाब से अगर वो गलत नहीं है तो इस कंपनी से उसको फ़ायदा ज़रूर मिल रहा है, तो इसीलिए उसको निवेश करके रखा है। हाँ, इस तरीके से गिरावट के सिचुएशन में आपको आपके पास पैसा नहीं है, आप टॉप लेवल पे बाय करके रखा है तो आप होल्ड जरूर करिए। और आपके पास पैसा है तो आपका रिकवरी 30% तक हो चुके हैं तो आप ऑब्वियसली यहाँ से फिर से बाय कर सकते हैं। तो इस टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे मैं एक ट्रेंड लाइन आपको ड्रैग करके रखा हूँ। यहाँ पे देखिए बहुत बार सपोर्ट है, यहाँ पे एक बार है और यहाँ पे एक बार है, यहाँ पे एक बार है, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे दो बार है और यहाँ पे देखिए दो बार सपोर्ट ले रहा है। अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है तो फिर मतलब टच करके ऊपर जाता है तो एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा। अगर इस लेवल को ब्रेक कर करके क्लोजिंग नीचे देते हैं तो आपको 680 रुपीज़ तक देखने को मिल सकता है, इस लेवल तक आ सकता है। मेरे अनुमान के हिसाब से देखिए मैं भी गलत जा सकता हूँ क्योंकि मैं इस तरीके से टेक्निकल चार्ट पैटर्न यूज़ करके ही आ, मार्केट में ट्रेड करता हूँ, तो उसी के हिसाब से मैं यहाँ पे टेक्निकल चार्ट आपके सामने रखा हूँ। तो बहुत सारे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बहुत सारे रूल्स होते हैं, मैं सिर्फ आपको एक अंदाजा यहाँ पे देने के लिए ड्रैग लाइन ड्रैग करके रखा हूँ। बाकी आप डिटेल्स में इंटरडे में काम करते तो नीचे सारे के सारे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप कॉल को देख सकते हैं, तभी आपको पता चलेगा आ, कितना सारा एक्यूरेसी है।
तो आशा करता हूँ सारा जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।